बजेट में पैसों का इंतजाम किया और फिर फिर शुरू की प्रधान मंतरी सिंचाई परियोजना आज इस परियोजना की बज़व से देश की उन 99 बड़ी परियोजनाओं को पूरा किया जा रहा है जो तीस, तीस, चालीस, चालीस साल से अचकी पड़ी थी, फाइले भी खो गई थी, साथियों आप जानते हैं, हम इस पर कितनी रासी खर्च कर रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ, करीब करीब 90,000 करोड रुपिया, यहने एक प्रकार दे एक लाग करोड रुपिया, यह है हमारा काम करने का तरीका, बाई और बहनों, अगर मुझे राजनीती करनी होती, अगर मुझे किसानों को वोट बेंका हिस्सा ही बना के रखना होता, तो मेरे लिए तो बहुत सरल था, यह एक लाग करोड रुपिया के इतनी सारी योजनाओं के पिछे मेहनत करने क्या जरूरत थी, दिन राज पुच्ताच करने क्या जरूरत थी, बाबुओं को दोड़ाने की क्या जरूरत थी, सीधा सादा एक लाग करोड प्या किसानों को करज माफी करकर के, बदमाण देता, लेकिन मैंने किसानों को गुमरा करने वाला रास्ता नहीं, चुना पाप नहीं किया, करद मांपी तो एक बिड़ी की हो जाती एक साल की हो जाती लेकिन एक लाग करोड से जो पानी आएगा वो आने वाली सदियों तक लोगों का भ्ला करेगा किसान की 55-25 पुड़ी का भ्ला करेगा वो कभी करज़दार ना बने ये ताकप उसको मिलने का काम हम ने किया हमने वोटमेंग की राजनिती नहीं की हमने मेरे किसान को मजबूत करने का काम किया और इसलिए भाई ये बेंनो ये चुनाव जीतने के खेल जो चल रहे हैं उसी खेल का पुननाम हा ज़ै कि उन्होंने किसान को कर्जदार बना के रखा है उन्होंने नवजवान को याचक बना के रखा हुआ है उन्होंने माता बहनों को असुरचित बना करके रखा हुआ है उन्होंने सारी चीजे लोग सरकार के भरोसे जिये ऐसी विवस्ता बना करके रखी है उसे विवस्ता को बदलने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ देश सरकार से नहीं देश देश वासियों से चलना चाहिए देश हम लोगों से नहीं आपके लिए होना चाहिए आपकी ताकत के भरोसे चलना चाहिए इस इरादे से हम काम कर रहे हैं